नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से वो प्राइस लेवल्स हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ पर हमने देखा कि मार्केट ने एक साइडवेज ट्रेंड के साथ उसमें एक सेलिंग प्रेशर के साथ एक क्लोजिंग दिखाई थी, जिसमें आ, जो ओपनिंग रही लास्ट ट्रेडिंग सेशन की वो एक गैप डाउन ओपनिंग रही और वहाँ से मार्केट ने एक सपोर्ट लिया, मार्केट थोड़ा सा ऊपर और फिर पूरे टाइम मार्केट एक सेलिंग प्रेशर के साथ ट्रेड करता रहा, जिसमें इवनिंग सेशन के पास मार्केट को एक सपोर्ट फिर से मिला और मार्केट ने एक ऊपर की तरफ अपना ट्रेंड बनाना शुरू कर दिया। जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा इसका वो था 63,686। यहाँ पर एक चीज़ थी कि मार्केट ने ओपनिंग प्राइस से ही एक जो सपोर्ट लिया है उसे बहुत स्ट्रांगली कंसिडर किया और प्राइसेस जो थे वो उस प्राइस से करीब करीब 1200-1300 पॉइंट की एक अपसाइड मूवमेंट दिखाकर क्लोज हो गए। इस तरीके का एक ट्रेंड रहा। इंट्राडे चार्ट्स पे मार्केट में एक सपोर्ट मिला, स्ट्रेंथ देखी गई। आने वाला सेशन कैसा हो सकता है उसको लेकर अभी हम अभी थोड़ी बात करेंगे। पर एक चीज़ ज़रूर है कि जो सिल्वर में एक डाउन ट्रेंड जो कंटिन्यू था वो कहीं ना कहीं अभी कमज़ोर पड़ता हुआ नज़र आ रहा है। देखिए, जो डाउन साइड है वो सिल्वर में अभी ख़त्म नहीं हुई है। सिल्वर में एक कंसोलिडेशन का फेज़ हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो अगले कुछ सेशंस के लिए एटलीस्ट कंटिन्यू रह सकता है। सपोर्ट बनाया, यहाँ पर एक चीज़ ये है कि गोल्ड की एक्सपायरी हुई है तो थोड़ा सा आ, मार्केट एक अलग तरीके से रिएक्ट करने की कोशिश करेगा। फाइनेंशियल ओपनिंग है इंडिया में, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। खैर, हम सिर्फ वैसे अगर चार्ट्स की बात करें तो एक सपोर्ट मिला है, स्ट्रेंथ आई है और जिसमें ये एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट अभी कंसोलिडेशन के लिए कुछ टाइम ले सकता है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें मार्केट में एक down side, recovery, consolidation, down side, down side, down side, फिर यहाँ पर ये एक सपोर्ट लेते हुए मार्केट नज़र आया। सपोर्ट लिया मार्केट ने, थोड़ा सा ऊपर गया और वहाँ से जो एंड में इसने देखिए सपोर्ट ये नहीं कि मार्केट ने बिल्कुल यहीं पर हम ये सम, ये कह देंगे कि मार्केट ने सपोर्ट लिया, उसकी कंफर्मेशन लगभग यहीं पर आई है जहाँ पर मार्केट की क्लोजिंग हुई है। ठीक है, सिक्सटी थ्री सेवन हंड्रेड के आसपास पर मार्केट ने उन लेवल्स पे अपने आप को सस्टेन किया, प्राइसेस को होल्ड किया। तो ये एक साइन है कि सिल्वर के प्राइसेस में आने वाले टाइम में एक थोड़ा सा और हम अपसाइड व्यू एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिसमें मार्केट एक रेंज बना सकता है ऊपर के लिए, नीचे के लिए, और उस रेंज को मार्केट आगे कुछ टाइम के लिए होल्ड कर सकता है। ठीक है, एक फ्रेश डाउन साइड अभी एकदम से एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, पर ओवरऑल ट्रेंड सिल्वर में अभी भी डाउन साइड का है। कोई लॉन्ग पोजीशन अभी कैरी ओवर करना वो थोड़ा सा रिस्की अभी भी रह सकता है। ठीक है, और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं मार्केट में एक कंसोलिडेशन का फेज़ था, उसके बाद मार्केट ने डाउन साइड, फिर डाउन साइड, फिर डाउन साइड, और ये एक फ्रेश सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नज़र आ रहा है। सिक्सटी फोर थाउजेंड इसने ब्रेक नहीं किया, टच नहीं किया, मार्केट उसके नीचे ही रहा है। तो पर एक सपोर्ट मिला हुआ, मतलब ये जो लेवल होते हैं sixty four thousand, sixty five thousand, ये सिर्फ साइकोलॉजिकल लेवल होते हैं। टेक्निकल लेवल भी ये कई बार बन जाते हैं, पर अभी मार्केट का सिक्सटी फोर थाउजेंड से कोई लेना देना नहीं है। प्राइसेस उसके ऊपर जाएं या नीचे रहें, तो ये सिर्फ साइकोलॉजिकल लेवल रह सकता है कि देखिए कई ट्रेडर इस तरीके से सोचते हैं कि सिक्सटी फोर थाउजेंड ब्रेक करे तो मार्केट ऊपर जाएगा, से फिर नेक्स्ट वो सोचते हैं सिक्सटी फाइव थाउजेंड। अलग अलग थ्योरीज हैं सबकी अपनी। ये होता है एक, जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सिल्वर में अगर एक अपसाइड मूव है तो सेवेंटी थाउजेंड का एक प्राइस आएगा, उसके ऊपर मार्केट अगर गया तो और ऊपर जाने लग जाएगा। तो ये बिल्कुल राउंड ऑफ वाली फिगर होती है। ठीक है, और थोड़ा सा आगे चलते हैं, देखते हैं मार्केट किस तरीके का नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम बात करें तो सिल्वर के प्राइसेस में एक डाउन साइड कंसोलिडेशन, एक अपसाइड, फिर कंसोलिडेशन जो काफ़ी लंबे टाइम तक कंटिन्यू रहा, और यहाँ पर प्राइसेस धीरे धीरे नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं। और ये जो अपसाइड आ रही है, देखिए ये जो अपसाइड आ रही है, इसमें एक रेंज जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो इस रेंज के बीच में अभी मार्केट कुछ ट्रेड कर सकता है। ये एग्जैक्ट कौन से प्राइस हैं वो अभी हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। पर यहाँ पर एक चीज़ जो हम देख रहे हैं मार्केट में कि यहाँ से जो डाउन साइड मार्केट ने दिखाई है, ये एक नीचे के तरफ देखिए क्या होता है कि कई बार जब भी मार्केट में एक ट्रेंड क्रिएट होता है अप साइड का या डाउन साइड का, तो पहले मार्केट किसी भी रिवर्सल से पहले एक, मतलब ये हमेशा की बात नहीं है, पर आ, कई बार ऐसी कोशिश करता है कि धीरे धीरे मार्केट नीचे आ रहा होगा और फिर और ज़्यादा नीचे जाके फिर एक रिवर्सल लेता है। तो अभी तो मार्केट बहुत नॉर्मल तरीके से नीचे आया है, इसमें कुछ ना पैनिक क्रिएट हुआ ना कुछ हुआ। हमेशा आप ध्यान रखिएगा, जब भी कभी मार्केट में कोई पैनिक की सिचुएशन आती है तो वो एक रिवर्सल के चांसेस भी बन रहे होते हैं उस टाइम। मतलब ऐसा आ, इसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई हो जाती है कि मार्केट में पैनिक आया, एकदम से सेल आउट या फिर आ, एकदम से कोई बाइंग आ जाती है मार्केट में, पोजीशन क्लियर होने लगती हैं, स्क्वायर ऑफ होने लगती हैं और वहाँ से मार्केट एक रिवर्सल की भी कोशिश कर लेता है। ठीक है, अभी इस तरीके का कोई सेशन हमें सिल्वर में देखने को नहीं मिला है। और दूसरा, जिस तरीके से मार्केट ने सिक्सटी फोर थाउजेंड के नीचे अपनी क्लोजिंग दिखाई है, प्राइसेस होल्ड भी होते रहे हैं, पूरे दिन मार्केट ने उसके नीचे अपने आप को अच्छे से मेंटेन किया है, तो वो भी एक अच्छा साइन है जो नीचे के लेवल्स को अभी कंटिन्यू रखेगा। अभी फ़िलहाल कुछ दिन के लिए हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट में कंसोलिडेशन का फेज़ कंटिन्यू रह सकता है। आ, ये टाइम पीरियड लगभग पाँच सात दिन का भी हो सकता है। तो बहुत सारे वो आएंगे बीच में कि एक कि अब ये अप ट्रेंड हो गया है, डाउन ट्रेंड हो गया है, पर अभी ऐसा नहीं है, अभी मार्केट थोड़ा रुका हुआ रहेगा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, डेली चार्ट्स पे यहाँ देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुल रन, वहाँ से सेलिंग, फिर धीरे धीरे प्राइसेस ऊपर की तरफ जाते हुए और यहाँ से मार्केट में एक जो गिरावट नज़र आई है, जो इसका क्लोजिंग प्राइस रहा वो था sixty three thousand eight hundred fourteen. यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है कि ये एक प्राइस था, इसके नीचे मार्केट ने अपनी क्लोजिंग तो last to last trading session में कर दी और जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन रहा है इसका उसमें सिक्सटी फोर के नीचे ही क्लोजिंग हुई है। तो ये आ, इस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं कि प्राइसेस इस रेंज को अभी होल्ड कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए। ठीक है, थोड़ा सा वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अब हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब आने वाले सेशन में इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ पर एक प्राइस है कि अगर कुछ भी मार्केट में सेलिंग आती है तो थोड़ा सा जो इंट्राडे लेवल पे मार्केट, देखिए ये मैं आपको इस तरीके से बताता हूँ कि मार्केट में कुछ भी अगर डाउन साइड आती है तो एक सबसे पहला नियरेस्ट पॉइंट है सिक्सटी थ्री टू हंड्रेड फिफ्टी। इस प्राइस को मार्केट अगर नीचे में ब्रेक कर देता है तो मार्केट में ये उम्मीद बन सकती है कि एक कंसोलिडेशन फेज़ कंटिन्यू हो सकता है। कोई स्ट्रेंथ आनी फिर मुश्किल हो जाएगी, एक डाउन ट्रेंड का कंटिन्यू रहना मुश्किल हो जाएगा और एक कंसोलिडेशन का फेज़ इंट्राडे में वो कंटिन्यू हो सकता है।
ऊपर जाने के लिए अभी देखिए मार्केट ने ऊपर के लिए थोड़ी सी स्ट्रेंथ ज़रूर दिखाई हुई है। फ्रेश सेलिंग अभी अवॉइड करें। फ्रेश बाइंग भी देखिए सिल्वर में बहुत ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं कर रहा। एक रेंज है जिसमें मार्केट ट्रेड कर सकता है। यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से ज़रूर कर सकते हैं। आपको एक अपसाइड व्यू मिलेगा, वहाँ पर आप सेल कर सकते हैं। आपको डाउन साइड व्यू मिलेगा, वहाँ पर आप नीचे जाने पर लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। तो एक कंसोलिडेशन फेज़ का यही बेनिफिट होता है और ड्रॉबैक भी ये होता है। बेनिफिट ये कि मार्केट में नीचे जाने पर हम खरीद सकते हैं, ऊपर जाने पर बेच सकते हैं और मार्केट उसी रेंज को कंटिन्यू करता है। ड्रॉबैक ये होता है कि मार्केट में अगर हमने एक गिरते हुए सेशन में लॉन्ग पोजीशन क्रिएट की है और अगर उस रेंज को मार्केट ब्रेक कर दे तो एक रिस्क में हम एंटर कर जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला प्राइस जो है, जो नियरेस्ट पॉइंट है वो है सिक्सटी थ्री टू फिफ्टी। कोई भी फर्दर डाउन साइड अगर एक्सटेंड होती है तो मार्केट को उसके लिए sixty two thousand six hundred के प्राइस को ब्रेक करना होगा। ये प्राइस जब तक ब्रेक नहीं होता, ये प्राइस करंट प्राइस से करीब ग्यारह सौ पॉइंट नीचे है, तो ये प्राइस जब तक ब्रेक नहीं होता फर्दर डाउन साइड की कोई बहुत बड़ी एक्सपेक्टेशन ना रखें। मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड रह सकता है कुछ दिन के लिए। इसमें एक फैक्टर और जो इन्वॉल्व है वो ये कि गोल्ड में एक अच्छी स्ट्रेंथ देखी गई है, उसमें प्राइसेस में एकदम से कोई रिलैक्सेशन वो अभी नहीं लग रहा है, तो उस वजह से भी कहीं ना कहीं उसका असर अभी सिल्वर पे बना रहेगा। ऊपर में अगर कोई और स्ट्रेंथ सिल्वर में हम एक्सपेक्ट करेंगे तो उसके लिए इसे एक प्राइस है sixty five thousand two hundred fifty. ठीक है, ये प्राइस यहाँ पर है। ये जो इसने आपको ध्यान होगा थोड़ा टाइम पहले एक कंसोलिडेशन का फेज़ बनाया था, बिल्कुल इस लेवल को अगर मार्केट ब्रेक करता है और इसके ऊपर थोड़ी देर के लिए सस्टेन कर जाता है तो और ज़्यादा स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल सकती है, जिसमें sixty seven thousand, sixty eight thousand के आसपास के कुछ लेवल मार्केट टच करने की कोशिश कर सकता है। ठीक है, वो इस रेंज का बिल्कुल एंड पॉइंट होगा। तो एक इस तरीके का सेशन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये कुछ लेवल्स हैं जो अभी हमने डिस्कस किए। देखते हैं अभी नेक्स्ट सेशन किस तरीके से रहते हैं। इसमें ये प्राइस हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, सिक्सटी फाइव टू फिफ्टी। उसके नीचे जब तक मार्केट में है, इसे मार्केट अपर बैंड के तरीके से ट्रीट करेगा, नीचे सिक्सटी टू सिक्स हंड्रेड को एक लोअर बैंड के तरीके से ट्रीट करेगा और मार्केट इस रेंज में अपने आप को आगे के लिए कंटिन्यू कर सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।